Hello friend, welcome to our channel Effective Study. S S C C G L two thousand nineteen का डी we complete हो चुका है। जो आपके माइंड में प्रेफरेंसेस थी वो आप फिल कर चुके हो डी we time पर, अब बदल नहीं सकती हैं। अब इसमें क्या है, रिजल्ट आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब तक आप इस Preference form को फिल करो, जितना हो सकता है शेयर करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और ये ओनली स्टैटिस्टिक्स कैंडिडेट के लिए है, यानी कि जो बच्चे जे एस ओ और एस आई टू के लिए एलिजिबल हैं ये उनके लिए है। और इससे क्या होगा, Cutoff का एक अच्छा खासा आपको आइडिया लग जाएगा। अभी तक Cutoff ना बताने का रीज़न क्या था इस पोस्ट के लिए, क्योंकि प्रेफरेंसेस जो थे वो बहुत मैटर करती हैं इस पोस्ट में। इस पोस्ट की Cutoff ऊपर भी चली जाती है, नीचे भी चली जाती है, लेकिन ये सब डिपेंड करता है प्रेफरेंस पर। तो इसमें कैसे कैसे भरना है, किस तरह से चीज़ें देखनी है, करनी है, वो मैं आपको समझा दूंगा। हाँ, बच्चों के जो रेस्पॉन्स आए उनमें क्या गलती है वो भी ध्यान से देख लेना, ताकि आप ना करो, आप सही तरीके से चीज़ें हों। ओके, वन बाई वन देख लो इन चीज़ों को। अब इसमें आपको नेम वही भरना है जो आपका किसी भी लिस्ट में मेंशन है। कैटेगरी भरनी है, नॉर्मलाइज मार्क्स टायर वन में कितने हैं वो भरने हैं, normalise marks out of seven hundred कितने हैं वो फिल कर देना, दो सौ में से स्टैटिस्टिक्स पेपर में कितने हैं वो फिल कर देना, और अगर आपने डब्ल्यू का पेपर दिया है तो वो मार्क्स भी यहाँ पर जो है फिल कर देना। ओके, प्रेफरेंस पाँच भरनी है आपको, लेकिन पाँच किस तरह से भरनी है, इस तरह से नहीं कि आप माना कि आपके छः सौ तीस नंबर हैं you are category में, फॉर एन एग्जांपल। यहाँ आप सभी को पता है कि इंस्पेक्टर पोस्ट तो नहीं मिलती, नहीं मिल सकती, ना ही जो है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर मिल सकती, ए एस ओ पोस्ट मिल सकती है, किसी भी कंडीशन में नहीं मिल सकती, ना ही असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर और ना ही इंस्पेक्टर पोस्ट किसी भी कंडीशन में नहीं मिलेगी, ना ही डिविजनल अकाउंटेंट मिलेगी। तो आप इसको प्रेफरेंस में भरो तो वो चीज़ गलत होगी, क्योंकि इससे आपका काउंट नहीं होगा। आप वही भरो जो आपको मिल सकती है। For an example auditor, auditor आपको लगता है कि मिल सकती है, या फिर tax assistant C B D T, C B I C, या फिर यू डी सी जो है, या फिर जूनियर अकाउंटेंट, ये पोस्ट आपको हो सकता है मिल सकती हैं, तो आप इन्हीं को भरो। ओके, उसके बाद आपका जो भी प्रेफरेंस में जे एस ओ जिस भी नंबर पे आ रहा है वो आपको फिल करना है, लेकिन ऐसा नहीं करना यहाँ से inspector of post, then assistant section officer, then आपको double O, double O marks नहीं फिर भी आप भर रहे हो, ऐसा मत करना, ये चीज़ें मत करना, रैंडमली कुछ भी मत डालना, वही डालना जो आपको मिल सकता है। तो पांच प्रेफरेंस हैं, पांच आपको भर देनी है जितना जल्दी हो सकता है, और जितनी जल्दी हो सकता है शेयर भी करना है ताकि मैक्स स्टूडेंट के पास पहुंच जाए। ये कुछ स्टूडेंट का डेटा आया था, इसमें काफ़ी स्टूडेंट्स की चीज़ें सही हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट की चीज़ें गलत भी हैं इसमें। जैसे कि ये थर्टी नंबर पर एक स्टूडेंट है और इसने इसके मार्क्स हैं six thirty nine, U R category से बिलोंग करता है ये कैंडिडेट, लेकिन सिक्स थर्टी नाइन पर सभी को पता है कि इंस्पेक्टर पोस्ट नहीं मिल सकती, ना ही डिविजनल अकाउंटेंट मिलेगी, ना ही सेंट्रल एक्साइज में इंस्पेक्टर मिलेगा, तो ये इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स भी नहीं मिलेगा। तो ये पोस्ट इस तरह से नहीं भरनी है, ठीक है। जहाँ पर आपको लगता है ऑडिटर मिल सकता है, और अगर आपने ऑडिटर पहले भरा है जे एस ओ से तो आप यहाँ फिल करो, या जे एस ओ के बाद भरा है तो then fill करो। इस तरह से पोस्ट मत भरो जो आपको नहीं मिल सकती हैं। ओके, जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल है, ओ बी सी में एक कैंडिडेट के पाँच सौ अस्सी मार्क्स हैं, ये ओ बी सी का कैंडिडेट है, पाँच सौ अस्सी यहाँ पर नंबर है उसके, और आउट ऑफ सेवन हंड्रेड। अब यहाँ पर उसने टैक्स असिस्टेंट सी बी डी टी भरा है। एक चांस हो सकता है कि ये जो Cutoff है, जो उनकी पाँच सौ तिरासी समथिंग Cutoff है ओ बी सी की, उससे कम चली जाए, जो भी पाँच सौ पचानवे Cutoff है।
ठीक है, tax assistant C B I C, ये एक चांस है कि उनका लिस्ट फोर में नेम है, लेकिन यहाँ पर अगर ये बच्चा भी इंस्पेक्टर भर देता है यहाँ पर, या फिर कोई ऐसी पोस्ट भर देता है जो नहीं मिल रही, तो ये आपका फॉर्म जो है वो आपके लिए ख़राब हो जाएगा। हमारे लिए कोई भी डेटा जो है काउंट नहीं किया जाएगा जो आपने यहाँ पर फिल किया है। तो ऐसी चीज़ भरो जो डेटा जो है काम आ सके। ओके, ये चीज़ समझ रहे हो, इस तरह की ये चीज़ें ना करना, ठीक है। Inspector of post, divisional accountant आपको नहीं मिल रहा है फिर भी भर रहे हो, ऐसा मत करना। जितना हो सके शेयर करो, और मैं शीट को लाइव कर दूंगा ताकि आप करंट में देख सको कि क्या चल रहा है। Okay, thank you, good luck, best of luck.